हेलो स्टूडेंट, मैं Naresh Kumar math by Naresh ji sir classes में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से हम msc प्रीवियस जिसके अंदर हमारे पास पेपर थर्ड चल रहा है DE and SFA यानी differential equation and special function से, और आज इसके अंदर हमारे पास यूनिट फिफ्थ में लेक्चर नंबर एट है और ठीक इसके उल्टे सेकंड सेमेस्टर के लिए पेपर सिक्स्थ है, special function सेकंड, और इनके लिए यूनिट फर्स्ट का लेक्चर नंबर एट है। ठीक है, तो देखो लास्ट ईयर लेक्चर्स तक हमने काफ़ी सारे bessel function से रिलेटेड रिजल्ट सीखे थे। आज हमारे पास एक और क्वेश्चन दे रखा है और क्वेश्चन है हमारे पास प्रूव that root pi. देखो क्वेश्चन है हमारे पास prove that root pi into x by two की power minus n, x by two की power minus n gamma n plus one by two Jnx is equal to minus one से one E X P I X T iota X T one minus t square की power n minus one by two into d two where n n greater है माइनस वन बाई टू से। ठीक है, और अगर मैं इसकी बात करूं ये जेपीएस की बुक में कहाँ है, तो ये हमारे पास थ्री पॉइंट नाइन का टॉपिक है। अगर आपके पास बुक है तो मैच कर लीजिए, अदरवाइज कोई ज़रूरी नहीं है। मेरे पास जो बुक है उसमें पेज वन जीरो सिक्स के ऊपर है और टॉपिक का नाम है integral representation of basic bessel function. ठीक है भाई, टॉपिक का नाम है हमारे पास है integral representation of bessel function से। बट आप तो हेडिंग लगाइए कि हमारे पास ये क्वेश्चन से इस प्रकार से एग्जामिनेशंस के अंदर आएगा और क्या आप इस क्वेश्चन को पहचान पाओगे। तो देखिए इसमें पहचानने का एकमात्र सिंबल है, बाकी कहीं से भी ये नहीं पता चलेगा कि आपके पास ये इसी एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। आप जानते हैं जे एन एक्स को bessel functions कहते हैं। आगे जो दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे वो हमारे पास हर्माइट पॉलिनोमियल आएगा, एच एन एक्स से फिर लेजेंडर आएगा, उसमें बोलेंगे एल एन एक्स, लाग्रे और एसोसिएटेड लाग्रे पॉलिनोमियल्स वगैरह आएंगे। तो ये हमारे पास इन्हीं सिंबलों से ये क्वेश्चंस पहचाने जाते हैं। तो पहला ही पहला धर्म है आपका कि आप यूनिट फिफ्थ में पहचानिए कि कौन से वाला हिस्सा आपको करना है। तो ये जे एन एक्स है, ये आपकी पहचान बनाएगा। ठीक है भाई, ये जे एन एक्स है तो ये आपकी पहचान बनाएगा। चलिए अब हम इसे प्रूफ करने की कोशिश करते हैं। बहुत ही सिंपल है अगर आप छोटी छोटी बातें जानते हो तो। यस, ये रिजल्ट्स बहुत ही सिंपल है अगर आप इसकी बहुत ही माइनर माइनर बातें अभी निकल के आएंगी सामने, अगर वो आप जानते हो तो। तो चाहे तो लेफ्ट लेके राइट चलिए या इंटीग्रल का साइन लगा राइट लेके लेफ्ट चलिए। तो सबसे पहले आप इसकी राइट हैंड साइड ले लीजिएगा।
सबसे पहले आप इसकी राइट हैंड साइड ले लीजिएगा। क्या कहती है right hand side? Minus one की power one E X P iota X T, E X P iota X T one minus T square की power n minus one by two into D T, into D T, where n का मान है, मतलब इस माइनस वन बाई टू से ग्रेटर होना चाहिए ताकि ये नेगेटिव नीचे ना आए। ठीक है, इसको मैं एक बार हटा देता हूँ। केवल इतना सा ध्यान देना है, बहुत ही ध्यान से इस क्वेश्चन को देखना है क्योंकि एग्जामिनेशंस के अंदर इसके सिंबल बदल सकते हैं। ठीक है, यहाँ dt की जगह आपके पास d फाई करके दे सकता है, t की जगह ऐसे आ सकता है, फाई आ सकता है, ये फाई का स्क्वायर और ये d फाई आ जाए, या हो सकता है थीटा आ जाए। तो आप ध्यान रखोगे इसका से फॉर्मेट का कि ये वाला फॉर्मेट का क्वेश्चन है, ये इंटीग्रल रिप्रेजेंटेशन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इतना सा ध्यान रखना है। इसे dt की जगह आपको d थीटा या d फाई से डिनोट करके दे सकता है। ओके, ई एक्स पी का मतलब क्या हुआ भाई? ई की पावर के अंदर। ई एक्स पी का मतलब हमारे पास क्या हुआ? ई की पावर के अंदर, ई की पावर आयोटा एक्स टी, और ये आ जाएगा ऐसा कैसा वन माइनस टी स्क्वायर की power n minus one by two d T, n minus E की पावर आयोटा एक्स टी और वन माइनस टी स्क्वायर की power n minus one by two d T. अब देखिए इसके बराबर लिखने का तरीका, चूंकि हम जानते हैं ई की पावर थीटा क्या होता है, one plus theta plus theta square by factorial two plus theta की cube by factorial three plus dash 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 dash, और ये चलता जाएगा, और ये हमारे पास है चलता जाएगा इन्फिनिटी तक। क्या इसे ऐसे लिख सकते हैं? देखो इसी चीज को क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, summation n is equal to zero से infinity, n is equal to zero से इन्फिनिटी थीटा की power n upon n factorial, theta की power n upon n factorial करके देखो। सबसे पहले जीरो रखो, या जीरो रखेंगे n की जगह तो ये वन और ये वन, वन आ गया। फिर वन रखिए थीटा आ जाएगा, फिर टू रखिए थीटा की two upon two factorial, three रखिए थीटा की थ्री अपॉन थ्री फैक्टोरियल, और समेशन है मतलब प्लस में चलता जाना चाहिए। हेंस हमारे पास क्या आ जाएगा, ये अगर हम यहाँ रखेंगे तो यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, तो देखिए लेफ्ट साइड तो है, अब इसकी ऐसी की ऐसी E X P iota X T one minus T square की power n minus one by two into d T, ये तो आ जाएगा ऐसा कैसा। यहाँ देखिए आप माइनस वन से वन ई की पावर, ये देखो चाहे तो ऐसे कर लो समेशन एन लगा लो, या आप समेशन बदल भी सकते हो, r is equal to zero to infinity iota X T की power r upon r factorial, upon r factorial, और ये ऐसा कैसा इंटू में one minus t square into में वन माइनस टी स्क्वायर से की power one minus two into d t. देखिए हमारे पास ई की पावर जो भी है उसी को आप कहने का मतलब यहाँ से समझिए आप एक बार कि जो पावर है उसके ऊपर आप एन लगाइए और एन फैक्टोरियल। जब आप यहाँ एन लिखते हो तो मैंने यहाँ आर लिखा है तो इसकी पावर के ऊपर आर लगाया है और नीचे आर फैक्टोरियल आ गया है। ये ऐसे कर लो कि ये इसके बराबर होता है थीटा की power r upon r factorial, और ज़्यादा समझ में आ जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब जो भी आप यहाँ मानते हो वही ऊपर होना चाहिए, उसी का फैक्टोरियल हमारे पास नीचे होना चाहिए। ठीक है, अब आप यहाँ ध्यान देना, क्या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, माइनस वन की power one summation r is equal to zero से इन्फिनिटी आयोटा की पावर are, देखिए इसको ऐसे लिख लो, आयोटा एक्स की power r upon r factorial और ये t की power r one minus t square की power one minus two into d t, one minus two into d t. अलग क्यों लिख दिया, क्योंकि हमें इसको t को अलग इसलिए ले लिया, ये dt के से ऊपर डिपेंड कर रहा है, मतलब टी टी की वैल्यू डिपेंड है, बाकी सभी कांस्टेंट है हमारे पास बाहर आ जाएंगी। मतलब ये जो इंटीग्रेशन का साइन है ये केवल और केवल t के ऊपर ही डिपेंड है। तो नेक्स्ट स्टेप्स हमारे पास क्या आ जाएगी, आप बिल्कुल उतारते रहना, स्टेप बाय स्टेप साथ साथ चलते रहना, तो आपके पास किसी भी प्रकार की दिक्कतें नहीं आएगी। तो सबसे पहले तो ये समझना था कि आप इस ई एक्स पी को किस प्रकार से एक्सप्लेन करोगे। ठीक है, तो यहाँ मैं क्या करता हूँ, समेशन बाहर ले लेता हूँ, summation r is equal to zero to infinity बाहर ले लिया, आयोटा एक्स की power r upon factorial r बाहर ले लिया, एक्स की power r upon r factorial बाहर ले लिया, और इंटीग्रेशन में माइनस वन से वन, इंटीग्रेशन में माइनस वन से one f t d t कर दिया। इसको हमने कर दिया, ये ऐसे कर लो, इसको हमने कर दिया टी की पावर आर, टी की power r one minus t square की power n minus one by two into d t, one minus t square की power n minus one by two into d t. ठीक है, ये हमारे पास इस प्रकार से आ गया, t की power r one minus t square की power n minus one by two into d t. अब हमारे पास चैलेंज है कि हमें इसे इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। ठीक है भाई, अब हमारे पास यहाँ इसका चैलेंज है कि हम इसका इंटीग्रेशन से किस प्रकार से करेंगे। तो आप इसकी नेक्स्ट स्टेप में लिखिए, ये तो आ जाएगा हमारे पास ऐसा कैसा, और ये आ जाएगा summation r is equal to zero to infinity iota x की power r upon r factorial, और ये आ जाएगा माइनस वन से वन, और इसको हम बोलेंगे f of t d t.
और इसको आप पहला ही पहला इक्वेशंस मानो और बताइए वेयर एफ ऑफ टी क्या है। हमने जानबूझ के इस पूरे फंक्शंस को क्या रख लिया है, एफ ऑफ टी रख लिया है। तो हम बोलेंगे कि एफ ऑफ टी हमारे पास क्या आ जाएगा, एफ ऑफ टी है हमारे पास है टी की power r one minus t square की power n minus a one by two. ठीक है, ये डी टी छोड़ दीजिए, ये हमारे पास से बिल्कुल अलग है। ओके भाई, इसको आप मान लीजिए इक्वेशंस नंबर टू, इसको आप मान लीजिए इक्वेशंस नंबर टू। तो मैं एक बार ऊपर लिख लेता हूं कि हमारे पास ये कुछ इस प्रकार से आ गया। ये तो है इक्वेशंस नंबर वन और ये है हमारे पास इक्वेशंस नंबर टू। ठीक है भाई, ये है हमारे पास equations number two where f of t is equal to, तो एक बार थोड़ा सा ऊपर लिख लेता हूँ, स्पेस बचाए, क्योंकि सीखेंगे तो बिल्कुल डिटेल से ही सीखेंगे, अदरवाइज बुक्स में तो ये लिखा हुआ ही था, है ना भाई, बुक के अंदर तो ये लिखा हुआ ही था, होता या आता तो हम वैसे ही कर लेते, अपने यहाँ सीखने के लिए आए हैं तो इसे ज़रूर ही सीखेंगे। ठीक है, अब देखिए हमारे पास इसका हमें इंटीग्रेशंस करना है, इसका हमें इंटीग्रेशंस करना है, तो हम लिखेंगे कि since we know that, since we know that, अब यहाँ फिर से ट्वेल्थ क्लास की एक बात आएगी। ट्वेल्थ क्लासेस में एक फंक्शन ऐसे होता था कि अगर किसी की लिमिट माइनस ए से ए जाती है और f of x d x होता है, देखिए आपके याद आ जाएगा, अगर किसी फंक्शन की लिमिट माइनस ए से ए जाती है और f of x d x होता है तो इसकी वैल्यू ऐसी आएगी दो गुना जीरो से a f of a x d x, और एक बार आ जाएगी जीरो। ये कब आएगी, if f of x is odd, if f of x is odd के ऊपर आएगी या हमारे पास इवन के ऊपर आएगी, तो ये आएगी हमारे पास f is even functions, f of x is even. ठीक है, और ये आएगी हमारे पास if f of x is odd, समझ गए ना, ये हमारे पास समफलन और ये हमारे पास है विषम फलन। समफलन का मतलब क्या होता है, मैं इसी के नीचे लिख देता हूं कि x की जगह आप माइनस एक्स रखिए, अगर वो f ऑफ x ही आ जाता है तब तो वो क्या होगा, समफलन होगा। और यहाँ आप f ऑफ x की जगह माइनस एक्स रखिए, अगर वो माइनस एफ ऑफ एक्स आ जाता है तब वो विषम फलन होगा। जैसे इसको इसको सीरीज ना लो, एक बार देखो एग्जाम्पल देखो, अगर हमारे पास एग्जाम्पल ऐसे है कि f of x is equal to x square, करना क्या है आपको, x की जगह माइनस एक्स रखना है, तो रखिए जी x की जगह माइनस एक्स, तो माइनस माइनस प्लस होके क्या आ गया, ये आ गया। तो इस एक्स स्क्वायर की जगह वापस क्या रख सकते हैं, एफ ऑफ एक्स। तो देखो हमने ध्यान दिया कि x की जगह माइनस एक्स रखने पर वापस फंक्शन एफ ऑफ एक्स आ गया है, इसका मतलब ये क्या है, समफलन है, f of x is even function. उस कंडीशन में तो रिजल्ट हमारे पास टू गुना, मतलब लिमिट हट जाएगी, माइनस ए से की बजाय टू गुना आ जाएगी, जैसे हमने लास्ट ईयर लेक्चर में काम में लिया था। ठीक है, अगर मान लो फंक्शन ऐसे है एक्स की क्यूब, तो एक्स की जगह आप माइनस एक्स रखिए तो ये माइनस एक्स की क्यूब आ जाएगी। तो देखिए ध्यान से देखिए आप कि माइनस साइन तो छोड़ दिया ऐसा कैसा, और एक्स की क्यूब की जगह रख दिया एफ ऑफ एक्स। तो एक्स की जगह माइनस एक्स रखने पर अगर माइनस का साइन बाहर आके एफ ऑफ एक्स आता है तो वो हमारे पास ऑड फंक्शन होता है। बहुत ही छोटी बात समझा रहा हूँ, इसका कोई उद्देश्य नहीं रहता, इस लेवल पे आके नहीं समझाना चाहिए। फिर भी देख लो, और मान लो ऐसे आ गया एक्स की क्यूब प्लस वन आ गया, तो ये ना तो सम है और ना ही विषम है, क्योंकि दोबारा से ये एफ ऑफ एक्स एडजस्ट होगा ही नहीं। तो जरूरी नहीं होता कि कोई भी फलन हो उसमें या तो सम हो या विषम हो, ऐसा कतई जरूरी नहीं है। ठीक है, पर हाँ ऐसी कंडीशंस को विड्रॉ करके चलता है कि एक्स की जगह माइनस एक्स रखने पर फिर से एफ ऑफ एक्स आ रहा है तब तो वो इवन माना जाएगा, और एक्स की जगह माइनस एक्स रखने पर माइनस एफ ऑफ एक्स आता है तब वो ओड माना जाएगा। हेंस फ्रॉम इक्वेशंस टू, ध्यान से देखिए आप, hence from equations two, equations two के अंदर क्या चल रहा है, चलो यहाँ एक्स चल रहा है, यहाँ टी चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं। क्या कर दे हम, एक्स की जगह है एफ ऑफ टी चल रहा है, देखो ध्यान से देखिए एफ ऑफ टी चल रहा है, टी की जगह मैं माइनस टी रख दूं क्या चेक करने के लिए, क्योंकि देखो यहाँ भी माइनस एक्स माइनस एक्स है, टी लेके चलेंगे तो माइनस टी और माइनस टी। ठीक है, मैंने टी की जगह क्या कर दिया है, एफ ऑफ माइनस का टी रख दिया है, तो टी की जगह माइनस टी रख दिया, तो ये तो आ गया मेरे पास माइनस टी की पावर are, और ये आ गया वन माइनस टी की जगह मैंने माइनस टी रख दिया होल स्क्वायर की power minus one by two. Okay, अब देखिए हमारे पास ये साइन तो आ जाएगा माइनस वन की पावर are, और ये बचेगा टी की पावर are, और वन माइनस, यहाँ देखिए अब माइनस माइनस प्लस मत कर देना भाई, कहीं आप माइनस माइनस प्लस कर दो, ये देखो अपने आप में होल स्क्वायर है तो ये टी स्क्वायर हो जाएगा और ऊपर n minus one by two, otherwise आप यहीं गलती कर दोगे प्लस करके, तो इसलिए मैंने इसको बिल्कुल बाकायदा ब्रैकेट्स में लिया है। इसका होल स्क्वायर करेंगे तो ये प्लस फिर से माइनस का माइनस ही रह गया है। अब आप देखिए एक बार वापस से, क्या हमारे पास ऐसा कैसा t की power r one minus t square की power n minus one by two, वापस एफ ऑफ टी बच गया क्या, तो ये बच गया हमारे पास एफ ऑफ टी, और ये हमारे पास माइनस वन की पावर बाहर बाहर आ गया, माइनस वन की पावर are है वो बाहर आ गया। अब बताइए ये सम है या विषम है, किसके ऊपर डिपेंड करेगा, आर के ऊपर डिपेंड करेगा। तो आप इसे उतारिए यहां तक साथ साथ ही। अब देखिए हमारे पास, मैं यहां लिखता हूं इसको कि f of a minus t, सोचिए आप एक बार कि आर की संख्या मैं वन रखूं, थ्री रखूं, फाइव रखूं, तब तो ये क्या आ जाएगा माइनस, तब तो ये क्या आ जाएगा माइनस का एफ ऑफ टी।
माइनस का f of t when r is even, when r is one three five seven dash dash dash. ध्यान से, अगर मैं वन रखूंगा तो माइनस का साइन, थ्री रखूंगा तो माइनस का साइन, फोर फाइव रखूंगा माइनस का साइन, अगर जीरो रखता हूं प्लस का sign. And f of a minus t is equal to f of t आ रहा है कब, जब आप आर के जगह रखोगे zero two four six eight dash dash dash. देख लो सही, आर की जगह जीरो रखोगे तो किसी के पावर जीरो की वैल्यू वन पॉजिटिव, टू रखोगे पॉजिटिव, फोर रखोगे पॉजिटिव। तो कहने का मतलब ये हमारे पास इवन फंक्शन कब है एंड ओड फंक्शंस कब है। तो हम देख सकते हैं कि अगर विषम संख्याएं हैं तब तो ये विषम फलन है, सम संख्याएं हैं तब ये हमारे पास सम फलन है, सम संख्याएं हैं तब ये हमारे पास सम फलन है। तो आप लिखते आइए इसे साथ साथ, इसे हमें लिखना है। तो ये हमारे पास हमारा रिजल्ट हो गया। अब इन दोनों का कंक्लूजन कैसे निकालेंगे, सो वी से दैट, देखिए so we say that, so we say that, यहां लिखिए आप, सो वी से दैट, अतः हम कह सकते हैं सो वी से दैट कि f of minus t is equal to minus f of t होगा when r is odd, when r is odd number, r is odd number, या ऐसे लिख दो I E r is equal to two k plus one. कोई भी संख्या रखो, देखो जीरो रखोगे तो वन आ जाएगा, वन रखोगे तो तीन आ जाएगा, टू रखोगे तो फाइव आ जाएगा, चलता चलेगा, ठीक है। के बिलोंग करेगा इंटीजर नंबर के ऊपर, के बिलोंग करेगा इंटीजर पर, इतना भी लिखने की गहराई से जरूरत नहीं है, बता सकते हो के के बराबर क्या रखेंगे, जीरो वन टू से आगे रख सकते हो, ठीक है। बताएंगे where k is equal to zero one two three कुछ भी रखिए। देखो जीरो रखेंगे तो आर वन आ गया, वन रखेंगे तो थ्री आ गया, मतलब विषम संख्या आ गई। And f of minus t is equal to plus का एफ ऑफ टी कब आएगा, प्लस का एफ ऑफ टी कब आएगा, when r is odd number, sorry r is even number यानी सम संख्या, ये हमारे पास आ जाए इवन नंबर, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, I E r is equal to two k. अरे सम संख्या के लिए क्या लिखेंगे, टू के रखते जाओ, वही के, के की वैल्यू सेम आनी चाहिए, वही हमने जो के माना है जीरो वन टू थ्री से लेके चलता जाएगा। रख के देखिए, जीरो रखेंगे तो जीरो, वन रखेंगे तो two, zero two four six eight, ये हमारे पास क्या आ गई है, सम संख्या आ गई है, ठीक है भाई। तो ये हमारे पास अपना रिजल्ट आ गया। अतः हमारे पास से इंटीग्रेशंस लगा दो तो क्या होगा, सो वी से दैट, या चलो हम यही लगाते हैं भाई इसका। अब देखो ये वाली वैल्यू आ जाएगी तब तो रिजल्ट क्या आ जाएगा, जीरो। एक बार करके देख लो, so from equations one and two, या ऐसे करो so from equations two, so From equations two, equations two के आप क्या लगा दो, एक बार लिमिट लगा दो माइनस वन से वन, लिमिट लगा दीजिए आप माइनस वन से वन, और ये रहा टी की पावर या एफ ऑफ टी बोल दो इसे, f of t d t, f of t d t. इसका रिजल्ट का क्या आ जाएगा भाई, इसका रिजल्ट आ जाएगा हमारे पास टू आ जाएगा, क्या है भाई, जीरो से ए, ए की वैल्यू हमारे पास क्या है one, f t d t, f t d t ये आ जाएगा हमारे पास जीरो से one f t d t. When f of t is, when f of t is even, when f of t is even function, even function से I E f of minus t, I E f of minus t, I E f of minus t is equal to आ जाए आपके पास एफ ऑफ टी आ जाए, ठीक है। सेकंड कंडीशन से हमारे पास जीरो आ जाएगा, सेकंड कंडीशन से हमारे पास जीरो आ जाएगा if f of t is odd function, f of t is odd functions, f of t is odd function, odd functions और ऑड फंक्शन का मतलब विषम संख्या है, तो इसकी जगह हम देखेंगे एफ ऑफ टी माइनस का एफ ऑफ टी। तो हो सकता है हमने स्टेप ज्यादा लिख दी होगी, बट हमने ट्वेल्थ क्लास वाले फॉर्मूले का कंक्लूजन्स करके हम ये ले आए कि अगर आपके पास ऐसा है, देखिए अगर आपके पास ऐसा है minus t is equal to minus t, उस कंडीशन में तो are is equal to, देखो यहां से रफ मत करना, अगर ऐसा है उस कंडीशन में तो हमारे पास क्या है r is equal to two k plus one, और अगर ऐसा है f of minus t is equal to f of t, इस कंडीशन में है r is equal to two k, r is equal to two k. दोनों ही पक्षों में लिख देंगे के की वैल्यू क्या है, ये ये लिखा रहने देना, where k is equal to zero one two से लेके इन्फिनिटी तक, ठीक है, where k is equal to zero one two लेके हमारे पास इन्फिनिटी तक आ जाएगी। अब आप ये वैल्यू उठाइए और यहां शिफ्ट कीजिए, again from equations one and two, so from equations, so from equations one and two, ठीक है भाई। पहले तो ये लिखिए, लेफ्ट साइड में तो ये आ जाएगा ऐसा कैसा माइनस वन से one e x p iota x t, iota x t one minus t square की power n minus one by two d t. ध्यान से देखिए ये आ जाएगा हमारे पास ऐसा का ऐसा r is equal to zero to infinity iota x की power r upon r factorial, और ये आ जाएगा माइनस वन से one f t d t, और माइनस वन से one f t d t की जगह कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास टू गुना zero to one, two into zero to one, two into zero to one f of t d t, और एफ ऑफ टी की मैं वैल्यू रख देता हूं एफ ऑफ टी की मैं वैल्यू रख देता हूं वन माइनस टी स्क्वायर की power n minus one by two into d t. एक बार तो ये आ जाएगा प्लस, एक बार तो मतलब ऑड नंबर, सॉरी ये इवन और ये ऑड, प्लस जीरो आ जाएगा, प्लस जीरो आ जाएगा। और ये रिजल्ट कब आ जाएगा, जब हमारे पास r is equal to two k है। और ये रिजल्ट कब आ जाएगा, when r is equal to two k plus one है। पर आप देख सकते हैं इस जीरो से तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट यहां फर्क पड़ेगा। तो हम क्या लिखेंगे, so put, so put r is equal to two k in above equations we get, in above equations we get. तो हम यही r is equal to two k है, हम यहां रखेंगे, तब हमारे पास इस इक्वेशन से ऊपर वाली इक्वेशन से क्या रिजल्ट मिलेगा वो हम यहां लिख लेते हैं। ठीक है भाई, r is equal to two k से हमें यहाँ क्या रिजल्ट्स मिलेगा वो हम यहाँ लिख लेते हैं। तो समझ गए ना, ये ओड फंक्शन है, इवन फंक्शन है। और ये भी ध्यान रखना k कहां से जाता है, जीरो वन टू से लेके इन्फिनिटी तक जाता है। तो इस प्रकार से ये हमारे पास इसकी लिमिट है, ये ब्रेक होगी टू मल्टीप्लाई जीरो टू वन, और कंडीशन रहेगी जब ये r is equal to odd even number हो, यानी टू के नंबर हो। ठीक है भाई, तो चलो लिखो ऐसा कैसा, r की जगह क्या रखना है, टू के। तो लेफ्ट साइड तो देखो ये तो रहेगी सेम, लास्ट तक ही चलेगी ये तो, क्योंकि रिजल्ट तो ऐसा कैसा लेके आना है। Summation r is equal to zero, r की जगह क्या रखना है भाई, टू के। बिल्कुल भी सोचने की जरूरत नहीं है, जैसा जैसा है वैसा वैसा रखते जाइए। Two k is equal to zero to infinity, iota x की पावर are, तो आर की जगह हम क्या रखेंगे, two k upon r factorial. R factorial का मतलब टू के फैक्टोरियल पूरा है भाई, टू के फैक्टोरियल, और इन टू में कितना है, ये रहा टू, ये रहा जीरो टू वन, ये रहा हमारे पास जीरो टू वन, टी की पावर आर, आर का मतलब कितना आ जाएगा भाई, two k, one minus t square की power n minus one by two into d t, into d t. तो पूरे की आर की जगह हमने क्या रख दिया है, टू के रख दिया है। ध्यान देना के इज इक्वल टू कहां कितना जाना चाहिए, जीरो वन टू से लेके इन्फिनिटी तक जाना चाहिए। ठीक है भाई, ये हमारे पास जीरो वन टू से लेके इन्फिनिटी तक जाना चाहिए। ठीक है, अब देखिए इस टू को आप जीरो में भेज दीजिए, इधर इस टू को आप जीरो में भेज दीजिए बहुत ही सावधानी पूर्वक से। तो यहां से हमारे पास यह तो साइड आ जाएगी ऐसे की ऐसे, यहां आ जाएगा k is equal to zero to infinity. ठीक है भाई, ये टू चला गया जीरो के अंदर, इसको कर दीजिए आयोटा की पावर टू के, आयोटा की पावर टू के, एक्स की पावर टू के, और नीचे आ जाएगा टू के की फैक्टोरियल। ध्यान देना भाई, ऐसे मत कर देना टू के फैक्टोरियल, ये अलग है, ये सीन अलग है, ठीक है। तो ये टू के फैक्टोरियल इनटू में मल्टीप्लाई में है टू, ये टू जीरो टू वन, क्या हम इसको ऐसे कर सकते हैं, टी स्क्वायर की पावर के, टी स्क्वायर की पावर स्मॉल के, और ये वन माइनस टी स्क्वायर की power n minus one by two into D T. और इसको अब मान लो आप इक्वेशंस वन टू के बाद इक्वेशंस नंबर थ्री, और अब आप यहां से भी हटा सकते हो k is equal to zero one to infinity. क्यों? क्योंकि देखो यहां से देखो k is equal to zero one two से लेके इन्फिनिटी, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगी। अब हम यहाँ क्या करते हैं, इसका इंटीग्रेशन से तो हमें पहले करना था, उसकी उलझन की वजह से अब हम कुछ इस प्रकार से यहाँ ले आए। देखो टी स्क्वायर और टी स्क्वायर हम एक जैसा ले आए, तो यहाँ हम मानेंगे let t square is equal to u या t is equal to root u या t is equal to root u. तो आपको पता है अगर मानेंगे तो हमारे पास लिमिट चेंज होगी, भले ही वही वापस क्यों ना आ जाए, है ना। तो t की जगह पहले तो रखो जीरो, तो एक लिमिट तो आ जाएगी जीरो, एक लिमिट तो आ जाएगी जीरो। t की जगह यहां रखो वन, तो वन स्क्वायर भी वन, तो लिमिट कहां से कहां तक आ गई, जीरो से वन। भले ही वापस यही क्यों ना आ जाओ, फिर भी ध्यान रखोगे क्या पता कब जाके चेंज हो जाए, महसूस तक हमें नहीं होगा, ठीक है। तो लिमिट चेंज होके जीरो से वन, टी स्क्वायर का कितना होगा, डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू टी डी टी और यू का क्या होगा, डी यू. यहां से रख लूं क्या, two d t is equal to d u by t, d u by t, और टी की जगह क्या आ गया हमारे पास है रूट यू, टी की जगह हमारे पास क्या आ गया रूट यू, ठीक है। तो ये सारी की सारी वैल्यू हम रख देंगे, यहां रखेंगे। सो हमारे पास क्या होगा, देखिए लेफ्ट हैंड साइड है ये तो चलेगी ऐसी की ऐसी, हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड है ये तो चलेगी ऐसी की ऐसी, इसमें तो कोई डाउट्स नहीं है। और ये आ जाएगा ऐसा कैसा, summation k is equal to zero to infinity, small k है भाई ये, इसको ऐसे कर सकते हैं क्या, आयोटा स्क्वायर की पावर स्मॉल के, एक्स की पावर टू के अपॉन टू के फैक्टोरियल। और ये देखिए अब मैं एक बार हटाता ला रहा हूं, ये टू और ये डी टी, ये टू और ये डी टी, एक बार ऐसे मान के चलें तो लिमिट चेंज होके कहां से कहां तक आई, zero to one. Limit change होके कहां से कहां तक आई, जीरो टू वन। ये टू को इधर भेज के यहां से काट देना, इससे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
ये आ गई zero to one. T square की जगह आपने क्या माना है, यू माना है, यू की पावर के, वन माइनस टी स्क्वायर को क्या माना है, यू माना है, तो one minus one by two. T square को अपने क्या माना है, यू माना है, तो यू की पावर के, वन माइनस यू की power n minus one by two, two d t, two d t की जगह क्या रखोगे, d u upon root u, d u upon root u. ठीक है, ये पूरा का पूरा हमारे पास ही चेंज होके आ गया। अब देखो नेक्स्ट स्टेप में कितना आएगा, ये u की पावर के, ये u की पावर एक बटा दो, ऊपर आके क्या हो जाएगा भाई, ये माइनस एक बटा दो, ये क्या हो जाएगा वन माइनस यू की power one minus by two और इनटू में डी यू. ध्यान देना ये रूट यू यानी u की पावर वन बाई टू, ऊपर आके माइनस वन बाई टू, तो सेम आधार पे ये जुड़ जाएंगे, तो माइनस का साइन आ जाएगा। यहां देखिए हमारे पास k is equal to zero to infinity, iota square की वैल्यू कितनी होती है भाई, माइनस वन, ऊपर क्या लगा हुआ है, k लगा हुआ है, x की पावर कितनी है, टू के है, नीचे टू के फैक्टोरियल लगा हुआ है। देखो मैंने गलती कर दी ना, ऐसे नहीं लिखना है, टू के के ब्रैकेट लगा के ही लिखना है, अदरवाइज आगे चल के टू हट जाएगा और रिजल्ट चाह के भी नहीं ला पाओगे। इसलिए ऐसी छोटी छोटी चीजों का आप ध्यान रखोगे। मतलब ये हमारे पास फुल एंड फाइनल इसका रिजल्ट्स आ गए हैं जो हमें यहाँ आते आते प्रूफ ही करना है इस इक्वेशंस नंबर थ्री के बाद। ठीक है, अब यहां से हमें एक सिमिलरिटी मिलती हुई नजर आती है, तो हम इसको क्या लिखेंगे, देखो ध्यान से देखिए, हम एक रिजल्ट जानते हैं, अब आपको लिखना नहीं है, केवल इसे समझना है। बीटा फंक्शन का फॉर्मूला होता है कि बीटा एम और एन होता है, ध्यान से सुनिए भाई, बीटा एम और एन का फॉर्मूला होता है, वो ऐसे कहता है कि जीरो से वन एक्स की m minus one, one minus x की n minus one into d x, ऐसे होता हूं मैं। तो यहां तो माइनस वन नहीं आए, तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो? देखिए ऐसे तो ये नहीं आया, तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो? कैसे भाई, पहले तो ये छोड़िए, ऐसा कैसा, summation k is equal to zero to infinity, k is equal to zero to infinity minus one की पावर के एक्स की पावर टू के, नीचे आ जाएगा टू के फैक्टोरियल, नीचे आ जाएगा टू के फैक्टोरियल। क्या आप इसे ऐसे लिख सकते हो? क्या चाहिए भाई हमें, माइनस का वन चाहिए, हमें इसका माइनस का वन चाहिए, जबकि ये क्या है, माइनस वन बाई टू है। मैं कहता हूं इसके अंदर आप प्लस वन बाई टू जोड़ दो और माइनस वन बाई टू घटा दो, यानी हाफ जोड़ दो और हाफ ही घटा दो, तो ये हाफ और हाफ कितने हो गए, माइनस वन। तो इसको ऐसे लिख सकते हो क्या, के प्लस वन बाई टू। कहने का मतलब इस बात को आप ऐसे लिख सकते हो क्या, क्यों घुमा फिरा के मैं बात करूं कि के प्लस वन बाई टू और माइनस वन घटा के देख लो, हाफ में से गया माइनस का ही एक बटा दो बचेगा। इसी प्रकार इसको लिख दो, N plus एक बटा दो माइनस एक करके देख लो, चाहे यही बचेगा। तो मैं यहां लिख लेता हूं, क्या बचेगा भाई हमारे पास, u की power k plus one by two, k plus one by two minus one, और ये वन माइनस यू की पावर, वन माइनस यू की पावर इसको भी लिख दिया n plus one by two, n plus one by two minus one और इनटू में डी यू, और इनटू में डी यू। अब आप लिख देना कि सिंस we know that, अब हम लिखेंगे since we know that beta function is given as, beta function is given as, tension मतलब यूनिट फोर्थ में आपने ऐसे खूब काम में लिया था गॉस हाइपरज्योमेट्रिक फंक्शंस में, तो वही रिजल्ट्स वापस से रिवाइज हो रहे हैं। क्या जानते हैं, यही रिजल्ट लिख देना कि beta m n, beta m n is equal to zero to one, x की power m minus one, one minus x की n minus one into d x. यही रिजल्ट लिख देते हैं ताकि आपके भी एग्जाम में याद आ जाए कि हाँ देखिए हमने ये वाला फॉर्मूला काम में लिया है। तो इस प्रोसेस को हम ऐसे लिख सकते हैं ताकि ये m बनता हुआ नजर आए माइनस वन, ये n बनता हुआ नजर आए माइनस वन आए, ठीक है। तो ऐसे हमें बिल्कुल step by step, step by step चलने, चलते रहना है, कहीं भी हमें रुकना नहीं है। तो क्या आ जाएगा, लेफ्ट साइड तो ऐसी की ऐसी, summation k is equal to zero to infinity minus one की पावर के, माइनस वन की पावर के, ठीक है, और ये x की पावर टू के, x की पावर टू के अपॉन टू के फैक्टोरियल, x की पावर टू के अपॉन के फैक्टोरियल, और टू के पूरे का ब्रैकेट लगाओगे फैक्टोरियल। अब देखिए जीरो से वन, u की जगह चलो एक बार ऐसे मान लो x है, तो यहाँ वन माइनस एक्स होना चाहिए, यहाँ डी एक्स होना चाहिए, ये माइनस वन है, ये माइनस वन है, मतलब m की जगह तो ये आ गया, n की जगह हमारे पास ये आ गया। तो ये क्या बचेगा हमारे पास, बीटा m की जगह तो ये आ जाएगा k plus one by two, k plus one by two, n की जगह क्या आ जाएगा n plus one by two. और कैसे भी कर सकते हो, ये इधर लगा दो, ये इधर लगा दो, कोई फर्क इससे नहीं पड़ेगा, ठीक है। वैसे ही आ गया। फिर से लिखोगे नेक्स्ट स्टेप क्या आ जाएगी, तो ये आ जाएगी हमारे पास summation k is equal to zero to infinity minus one की पावर के एक्स की पावर टू के अपॉन टू के पूरा फैक्टोरियल है। और ये अब देखिए बीटा एम एन क्या होता है, तो मैं साइड में लिख देता हूं कि चूंकि बीटा एम और एन होता है वो ऐसे होता है कि gamma m gamma n upon gamma m plus n upon gamma m plus n. तो ये क्या आ जाएगा gamma k plus one by two, ये क्या हो जाएगा gamma n plus one by two, ये क्या हो जाएगा गामा, ये क्या हो जाएगा भाई हमारे पास है gamma k plus one by two plus K plus one by two plus n plus one by two plus n plus one by two, ठीक है। तो ये हमारे पास रिजल्ट आ गया लास्ट लास्ट के स्टेप के अंदर कि इस प्रकार से ये हमारे पास है बीटा फंक्शन से तो दो बार, मतलब ये जब जब ये लगता है तब तब ये लगता है। आपने ऐसा यूनिट फोर्थ के अंदर भी देखा होगा अगर आपने अच्छे से मेहनत की हो तो, ठीक है भाई। तो अब देखिए हमारे पास ये तो लिख दीजिए ऐसा कैसा, एक बार मैं इसको ऊपर लिख रहा हूं और ऊपर थोड़ा सा आप लिखोगे नेक्स्ट स्टेप में एक्सप्लेन करके, यहां तो कर दो gamma k plus one by two, gamma n plus one by two कर दो। चलो पहले मैं n plus one by two को लिख देता हूं, फिर मैं gamma k plus one by two को लिख देता हूं। नेक्स्ट स्टेप करनी है भाई, पहले इसको लिख देता हूं फिर इसको, और k plus n plus one, gamma k plus n plus one, gamma k plus n plus one, ठीक है भाई। तो ये आ जाएगी हमारे पास gamma k plus n plus one. तो बताओ अपने यहां तक किसी भी प्रकार की समस्या हो तो, ठीक है। तो हमारे पास यहां तक किसी भी प्रकार की समस्या नहीं आनी चाहिए। यहां तक हमने दो बार बीटा के ये फॉर्मूले अप्लाई कर लिए हैं, ठीक है भाई। तो यहां भी बीटा फंक्शन का फॉर्मूला काम में ले लिया और ऊपर भी काम में लेके ऐसे ले आए। अब आप एक बार थोड़ा सा रुकिएगा, क्योंकि हमें क्या करना है, ये साइड तो हम लेके चल रहे हैं राइट हैंड साइड, हमें लेफ्ट हैंड साइड प्रूफ करनी है। तो लेफ्ट हैंड साइड में रूट पाई आना चाहिए, दिखाई दे रहा है क्या इधर? नहीं। एक्स बाई टू की पावर माइनस एन आना चाहिए, दिखाई दे रहा है क्या? नहीं। गामा के अंदर n plus one by two आना चाहिए, दिखाई दे रहा है क्या? यस। आप गोला मत करना भाई, एक बार मैं गोला कर रहा हूं इसके इधर, ठीक है। एक बार हम गोला इसलिए कर रहे हैं, या आप इसे ऐसे देख सकते हैं कि ये इस के के ऊपर डिपेंड भी नहीं है, यहाँ के है, इस समेशन से बाहर नहीं ला सकते, यहाँ भी स्मॉल के है, यहाँ भी के है, यहाँ भी के है, यहाँ भी के है, यही एकमात्र ऐसी स्टेप है। तो आप लिख लो चलो नेक्स्ट स्टेप में कि इसको हम बाहर ला सकते हैं n plus one by two, और ये आ जाएगी summation k is equal to zero to infinity minus one की पावर के एक्स की पावर टू के upon two k factorial, upon two k factorial, और gamma k plus one by two, gamma k plus one by two और gamma k plus n plus one, gamma k plus n plus one. देखो के ही के वाला रख लिया, ये एन है, ये इस समेशन के पर डिपेंड नहीं है, तो हमने बाहर ले लिया है इसको, ठीक है। इसको आप नाम दे दो एक बार इक्वेशन नंबर फोर, और यहाँ आने के बाद आपके थोड़ी समस्या जरूर होगी, बट हमें यूनिट फोर्थ का ये भी रिजल्ट याद रखना है कि सिंस we know that, आप देखते जाइए क्या क्या आप जानते हैं, सिंस we know that, क्योंकि हमें कैसे जैसे तैसे करके ये हमें लेके आना है, ठीक है। तो अब आपको गोला नहीं लगाना, एक बार मैं लगा देता हूं। एक तो हम इसे टच नहीं करेंगे क्योंकि इस स्टेप से हमारे पास ये वाली लेफ्ट वाली स्टेप आ रही है, ठीक है, इसे छोड़ दो एक बार।
और कुछ नहीं आ रहा। सिंस we know that हमारे पास एक क्वेश्चन होता है जिसको मैं एक नए सिंबल में लिखता हूं कि gamma m gamma two m plus one, gamma m और gamma m plus one by two, gamma m और gamma m plus one by two है, ये हमारे पास होता है रूट के अंदर पाई अपॉन टू की power two m minus one upon two की power two m minus one into gamma two m, जब हमारे पास m belong करता हो z के अंदर और z का मतलब जीरो वन टू से आगे जाता हो, ठीक है। सो here so here m की जगह है put, so here put m की जगह k करो, put m is equal to k। अब ये हमारे पास फॉर्मूला है बीटा फंक्शंस का, आप लिख सकते हो बीटा फंक्शन का ये फॉर्मूला है। अगर आपके ठीक अच्छे से पढ़ा हुआ है तो आपको पता चल जाएगा। ये मैं पिछली वाली यूनिट के अंदर, मतलब जब आपका Full Course पढ़ रहे हैं जिसका साल में एक बार एग्जाम होता है, वो स्टूडेंट यूनिट फोर्थ के अंदर ये फॉर्मूले लिख चुके हैं, तो उनके लिए यहाँ किसी भी प्रकार की दिक्कतें नहीं आएगी। या जो सेकंड सेमेस्टर वाले सुन रहे हैं उन्होंने फर्स्ट सेमेस्टर में देखा होगा ऐसा, ठीक है। तो ये हमारे पास m की जगह k रखते हैं तो ये कितना आ जाएगा गामा के, ये कितना आ जाएगा गामा के प्लस, मतलब m की जगह k रख दो तो ये आ जाएगा रूट पाई, ये कितना आ जाएगा भाई टू की पावर टू के माइनस वन, और ये गामा टू के, और ये गामा टू के। एवरीवेयर के बिलोंग करना चाहिए जेड के अंदर, मतलब जीरो वन टू से लेकर आना चाहिए, तो ये आ रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। हमें यहाँ इसकी वैल्यू चाहिए क्या, देखिए एक बार, हमें यहाँ इसकी वैल्यू चाहिए k plus one by two की, तो चलिए हम लिख लेते हैं k plus one by two की वैल्यू यहाँ से आ जाएगा k plus one by two, तो ये तो आ जाएगा रूट के अंदर पाई है। इसको मैं ऐसे लिख लूँ क्या कि देखिए टू के और टू की पावर माइनस वन है, इसे मैं ऊपर ले आऊँ, टू के पावर माइनस वन है इसे ऊपर ले आऊँ, और ये गामा के अंदर टू के, ठीक है, और ये जो गामा के है इसको इसके नीचे ले आओ, इसको आप इसके नीचे ले आओ, और ध्यान देना के से के काट मत देना क्योंकि गामा टू के अलग बात है और गामा के अलग बात है। इसे आप मानो इक्वेशंस नंबर फाइव, इसे आप मानिए इक्वेशंस नंबर फाइव और वैल्यूज रख दीजिएगा फ्रॉम इक्वेशन से फोर एंड फाइव। तो ऐसे आपको पीछे के छोटे छोटे बीटा फंक्शंस के काफी सारे रिजल्ट्स हैं वो हमारे पास काम में आने वाले हैं। तो अब हम बोलेंगे फ्रॉम इक्वेशन से फोर एंड फाइव, ठीक है भाई, अब हम बोलेंगे फ्रॉम इक्वेशन से फोर एंड फाइव। तो लिखिए आप now from equation, फ्रॉम इक्वेशन से फोर एंड फाइव क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड है ये तो आ जाएगी ऐसी की ऐसी, gamma n plus one by two को आप छोड़ दीजिए, summation k is equal to zero to infinity minus one की पावर के, माइनस वन की पावर के, एक्स की पावर टू के, नीचे पूरे का टू के के क्या लगा हुआ है, फैक्टोरियल लगा हुआ है, और एक बार इसको भी रहने दो अलग से, गामा के plus n plus one, के प्लस एन प्लस वन, और ये ऊपर क्या है गामा के प्लस वन बाई टू, इसकी जगह ये रख दीजिए, कितना आ जाएगा टू रूट पाई, टू और root pi upon two के, अपॉन टू के, ध्यान से देख लेना भाई, रूट पाई अपॉन टू की पावर टू के था शायद ये, है ना भाई, ये हमारे पास है टू की पावर टू के था, ये हमारे पास है टू की पावर टू के था, आप देखना गलती मत कर देना भाई, ये हमारे पास है टू की पावर टू के था, तो ये आ जाएगा root pi two upon two की पावर के, और ये आ जाएगा गामा के अंदर टू के और ये नीचे गामा के। तो देखिए हमने ये रख दिया है, ये रख दिया है, एक्स की पावर टू के रख दिया है, टू के फैक्टोरियल, ये नीचे वाला इसकी जगह हमने ये रख दिया है। तो एक बार काटना मत, जो जो भी हमें लगता है कांस्टेंट लग रहा है उसको ही हम बाहर भेजेंगे, उसको ही हम बाहर भेजेंगे। तो यहाँ हमारे पास देखिए के को छोड़ के सबको बाहर ले आओ, तो के ही के है, टू रूट पाई बाहर ले आओ, या चलो ऐसे छोड़ दो, गामा एन लेफ्ट साइड तो ऐसी की ऐसी, gamma n plus one by two और रूट पाई और रूट पाई। तो देखिए एक हमारे पास ये भी आ गया रूट पाई, ठीक है भाई, एक हमारे पास ये भी आ गया रूट पाई, तो हम इसे चेंज नहीं करेंगे। ये हमारे पास क्या बच गया भाई, summation k is equal to zero to infinity minus one की पावर के, देखिए माइनस वन की पावर के, और ये ये इधर लिख लेता हूं मैं, gamma k plus n plus one, gamma k plus n plus one. देखिए एक मिनट, एक बार मैं काटता काटते चलूंगा भाई मैं, ठीक है। देखिए ये हमने लिख लिया, हमने रूट पाई लिख लिया ताकि आप अच्छे से इसे देख सकें, रूट पाई लिख लिया, समेशन वाला लिख लिया, माइनस वन की पावर के लिख लिया, नीचे gamma k plus n plus one factorial लिख लिया। अब ये देखिए ये कितना है, एक्स की पावर टू के, और ये कितना है टू की पावर टू के, इसको दोनों को ऐसे लिख सकते हो क्या, एक्स अपॉन टू की पावर टू के, देख लो चाहिए, एक्स अपॉन टू की पावर है टू के, एक्स अपॉन टू की पावर है टू के, ठीक है। अब ये बच गया, इसको आप साइड में लिख लो, क्या बच गए, ऊपर तो बच गया टू गामा टू के, और नीचे बच गया हमारे पास पूरा का पूरा टू के फैक्टोरियल और इंटू में गामा के, और इंटू में गामा के। पहले तो इसके साथ निपटो, क्यों इतनी सारी स्टेप्स हम चला के लेके आए, पहले तो आप इसे ही देखिए कि ये आखिर हमारे पास आए क्या आगा। ठीक है भाई, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप पैटर्न को, प्रोसेस को पालन करना है। अब इस स्टेप्स के लिए आप ऐसे देखिए कि ये जो ऐसे है, नाउ पहले तो लिखो टू, गामा के अंदर है टू के और ये है पूरा टू के फैक्टोरियल, ये है टू के फैक्टोरियल और गामा के अंदर के। देखिए आपके समस्या ये कर रहा है टू के फैक्टोरियल, तो क्या आप इसे ऐसे नहीं लिख सकते टू के और इससे एक कम कर दिया टू के माइनस वन इंटू फैक्टोरियल, क्योंकि आप जानते हो एन फैक्टोरियल होता है एन एन माइनस वन, जहां तक भी आपकी मर्जी आप वहां तक रोक सकते हो। ये गामा के ऐसा का ऐसा, ये गामा के ऐसा का ऐसा, ये टू ऐसा का ऐसा। मैं जानबूझ के ये जो टू के है इसके अंदर एक घटाता हूं और एक ऐड करता हूं। ये जो टू के माइनस वन है इसके जानबूझ के एक घटाता हूं और एक ऐड करता हूं। तो लास्ट ये स्टेप्स में ये तो रह जाएगा ऐसा कैसा two gamma two के अपॉन टू के फैक्टोरियल। यही समझने वाली चीजें भाई, छोटी छोटी गामा के। ठीक है, अब देखिए यहाँ एक बार टू से टू कैंसिल और साइड में लिख दो कि चूंकि हम जानते हैं कि गामा एन प्लस वन होता है उसे आप एन फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं, या आप गामा एन प्लस वन होता है उसे आप एन गामा एन भी लिख सकते हैं। ये आप सिचुएशन से देख के लिखेंगे। ठीक है, ये हम लिखेंगे जब एन हमारे पास जीरो से बड़ा हो, क्योंकि जीरो से छोटा हो जाएगा तो नेगेटिव चला जाएगा, और ये हमारे पास होगा जब एन बिलोंग करें नेचुरल नंबर के अंदर। बट इन सिंबल में हमें एक बार नहीं खोना है, केवल ऐसे जानते हैं कि चूंकि हम जानते हैं कि गामा एन प्लस वन होता है उसका एक कम करके आप फैक्टोरियल लगा सकते हो। तो ये गामा है, इसका एक कम करके फैक्टोरियल लगा दें क्या, देखो इस पूरे का एक कम करेंगे तो ये एक घट जाएगा। ऐसे देखना चाहिए, ये एन है ये वन है, तो एन फैक्टोरियल लगा दिया। ये लो, नीचे कितना बच गया, ये के दिखाई दे जाना चाहिए भाई, कहीं काटते वक्त ये छुप जाए, ये के और ये टू के माइनस वन फैक्टोरियल और गामा के। तो देखिए ये हमारे पास इससे कैंसिल। तो जस्ट नेक्स्ट स्टेप में आप लिखना सेम टू सेम, इसके बराबर क्या होगा, तो मैं फिर से ऊपर लिख लेता हूं। ये क्या बचेगा, ये बच गया वन अपॉन के गामा के, वन अपॉन के गामा के। अब आप फिर से आप लिखोगे कि चूंकि एन प्लस वन गामा होती है उसको आप एन गामा एन भी लिख सकते हो, एन गामा एन भी लिख सकते हो। तो ये हमारे पास क्या आ गई भाई, इसको आप लिख सकते हो गामा के प्लस ए वन, या आप फिर से इसको क्या लिख सकते हो, के फैक्टोरियल। ठीक है, साइड में इसके ये लिख देना, फिर से आप इसको क्या लिख सकते हो, के फैक्टोरियल, फिर से लिख देना कि चूंकि n plus one gamma, gamma n plus one है वो एन फैक्टोरियल के बराबर होती है। मतलब हमने जैसे तैसे कैसे भी करके इसको सोल्व किया और हमने देखा कि ये हमारे पास इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, तो इसे आप नाम दे दो इक्वेशंस नंबर सिक्स। ठीक है, now from equations five and six, now from equation five and six रख दीजिए वैल्यू, ये तो आ जाएगा ऐसा कैसा, गामा के अंदर n plus one by two, ये आ जाएगा हमारे पास रूट पाई, ये आ जाएगा summation k is equal to zero to infinity, ये आ जाएगा माइनस वन की पावर के, और ये आ जाएगा gamma k plus n plus one, gamma k plus n plus one, ये आ जाएगा gamma k plus n plus one x by two की पावर टू के, एक्स बाई टू की पावर टू के, और ये आ गया वन अपॉन के फैक्टोरियल। ठीक है भाई, इस पूरे की जगह हमने क्या लिख दिया, वन अपॉन के फैक्टोरियल। अब आप एक बार ये देखिए हमारा क्या रिजल्ट चाहिए था, क्या रह गया, क्या हमें लेके आना है। अब लेफ्ट साइड की ओर यहां ध्यान दीजिए कि हमारे पास कौन सा रिजल्ट से और बच गया है, है ना भाई। अब हम ये ध्यान देंगे हमारे पास कौन सा रिजल्ट से और बच गया है। एक बार ये देखो jnx बचा हुआ है, देखो ध्यान से देखिए एक बार हम आगे कैसे बढ़े उसके लिए आप देखिए jnx बचा हुआ है। jnx का मतलब क्या है, ये हमारे पास एक bessel function है। किस प्रकार से डिफाइन होता है ये, summation r is equal to zero to infinity minus one की power r upon r factorial gamma n plus r plus one into में एक्स बाई टू की power n plus two r. ऐसे ही होता है क्या भाई, ये jnx बिल्कुल ऐसे ही होता है। जरूरी तो नहीं है ना आर ही लेके चलें। अगर मैं आर की जगह स्मॉल के लिख लेता हूं तो यही आएगा क्या, आर की जगह स्मॉल के लिख लेता हूं तो यही आएगा क्या, देख लो आर की जगह स्मॉल के लिख लेता हूं तो यही आएगा क्या, यस। अब पहचानो, ये आ गया समेशन एन जीरो से इन्फिनिटी माइनस वन की पावर के, ये भी आ गया, नीचे के फैक्टोरियल है ये भी आ गया। ये देखिए इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, एक्स बाई टू की n into x by two की टू के, तो एक्स बाई टू की टू के आ गया। इसकी कसर रह गई हमारे पास, इसकी कसर रह गई। तो आप नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखोगे, ये ऐसा का ऐसा, पहले आप इसे लिखो रूट पाई को, फिर आप लिखो gamma n plus one by two को। अब मैं बोलता हूं कि आप एक्स बाई टू की पावर माइनस एन तो इधर लिखो, देखो एक ही स्टेप्स में करेंगे, माइनस एन इधर लिखो, एक बार यहां से लिख दो, देख के कोई दिक्कत नहीं, ये भी आपकी हिंट करेगी। ये आ जाएगी समेशन एन बराबर जीरो से, या एक बार रुको सोच के रुक के लिखना आप एक बार। हमारे पास ये आ गया ऐसा कैसा, रूट पाई आ गया, gamma n plus one by two आ गया, summation k is equal to zero to infinity आ गया, k is equal to zero to infinity minus one की पावर के अपॉन के फैक्टोरियल और gamma k plus n plus one, gamma k plus n plus one और ये एक्स बाई टू की पावर टू के है, ठीक है। ऐसा कैसा लिख लिया। अब मैं क्या कर रहा हूं, जानबूझ के मैं यहां एक्स बाई टू की पावर एन और लगाऊंगा, तो मेरे को यहां भी तो लगाना पड़ेगा ना एक्स बाई टू की पावर माइनस एन, ताकि ये बैलेंस बना रहे। तो यहां है तो के, एक्स के एन के ऊपर तो डिपेंड ही नहीं है, इसलिए मैं इसको बाहर ले आता हूं। तो मैं यहां लिख लेता हूं एक्स बाई टू की पावर माइनस एन, मतलब ये वाला माइनस एन इधर लिख लिया और ये लिखा रहने दिया इधर ही। तो हमारे पास क्या बचेगा, ये आ जाएगा ऐसा कैसा, पहले आप लिखिए रूट पाई, फिर आप इसको लिख लीजिए एक्स बाई टू की पावर माइनस एन, फिर आप लिख लीजिए गामा के अंदर n plus one by two, ठीक है। अब देखिए हमारे पास summation k is equal to zero to infinity minus one की power k upon factorial k upon k factorial gamma k plus n plus one, और ये क्या हो गई भाई, एक्स बाई टू की power n plus two k, n plus two k. देखो यही बच गया क्या, तो ये हमारे पास क्या बच गया, bessel functions बच गया jnx. ये हमारे पास क्या बच गया भाई, bessel functions बच गया jnx। तो ये आ जाएगी last step E X P iota x t one minus t square की power n minus one by two into d t. ये हमारे पास क्या आ गया, पाई आ गया, एक्स बाई टू की पावर माइनस एन आ गया, गामा के अंदर n plus one by two, root मत मान लेना भाई, गामा है, और ये बन गया हमारे पास bessel function. यही आ गया हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड और यही हमें प्रूफ करना था। यस, ये आ गया हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड और यही हमें प्रूफ करना था, समझे। तो इस प्रकार से हमें बिल्कुल step by step, step by step, step by step इसके अंदर चलना है। बहुत सारी छोटी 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 प्रॉब्लम्स हैं इसके अंदर आई हैं, आपने ऐसा देखा होगा, ठीक है भाई। बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं इसके अंदर आई हैं, आपने इसमें देखा होगा किस प्रकार से हमने ज़्यादातर बीटा फंक्शंस को काम में लिया और हमारा रिजल्ट निकाल दिया, ठीक है। किस प्रकार से हमने बीटा फंक्शंस को काम में लिया और हमारा एक रिजल्ट निकाल दिया। अब देखिए हमारे पास यहाँ से हम छोटे छोटे रिजल्ट्स ड्राइव करेंगे, बड़े ही ध्यान से करेंगे। तो पहले तो मैं इस क्वेश्चन को वापस लिख लेता हूं। ये क्वेश्चन कहता है कि prove that Prove that root pi, prove that root pi x by two की power minus n, x by two की power minus n, gamma n plus one by two, gamma n plus one by two into Jnx, into में जे एन एक्स इक्वल में ये आया है हमारे पास माइनस वन से one E x p iota x t, E x p iota x t one minus t square की power n minus one by two into d t, n minus one by two into d t. ध्यान से देखिए, ये हमारे पास रिजल्ट है, हमने प्रूफ कर दिया है। अब मैंने तो रफ कर दिया है, बट आपको कोई ना कोई एक स्टेप ऐसी मिलेगी, मैं आपको थोड़ा सा याद दिला देता हूं ताकि हम कुछ अच्छा कर सकें। ठीक है, एक छोटा सा रिजल्ट मैं आपको इसी के अंदर देखिए, इसको आपने क्या लिखा था, इसको आपने लिखा था ई की पावर आयोटा एक्स टी। देखिए इसको आपने क्या लिखा था भाई, ई की पावर आयोटा एक्स टी, और ये वन माइनस टी स्क्वायर की power n minus one by two d t. फिर इसको हमने लिखा था summation r is equal to zero to infinity e की पावर सॉरी आयोटा एक्स टी की पावर आयोटा एक्स टी की power r upon r factorial, और ये वन माइनस टी स्क्वायर की power n minus one by two d t. देखते जी हमने ऐसे लिखा था। फिर हमने इसमें ओड और इवन लेके आए थे, तब ये हमारे पास जीरो से वन चला गया था, दोगुना हो गया था। Summation r is equal to zero to infinity, ये आयोटा एक्स टी की power r upon r factorial, और ये वैसा कैसा वन माइनस टी स्क्वायर की power one minus two into d t. और ये कंडीशन कब थी भाई, जब ये हमारे पास समफलन आया था, ये हमारे पास इवन फंक्शन आया था। बताइए यही कंडीशन थी क्या। फिर आपने क्या किया, आर की जगह टू के रखा, ध्यान से आपने आर की जगह टू के रखा, आपने आर की जगह टू के रखा, आपने आर की जगह टू के रखा और आर की जगह आपने टू के रखा। तो इस रिजल्ट को मैं ऐसे ले लेता हूं कि इंटीग्रेशन तो dt के ऊपर डिपेंड है, ये टू जीरो में चला गया।